I'm delighted to share that President Macron has invited his friend, uh, Prime Minister Modi, to be the guest of honor of a National Day celebration called Bastille Day on the 14th of July.
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों एक दशक से भी ज़्यादा समय के बाद फ्रांस ने फाइनली भारत को वो रिस्पेक्ट दी है जो इंडिया डिजर्व करता है। और एक दशक के बाद यह पहला मौका होगा जब फ्रांस ने किसी इंडियन प्राइम मिनिस्टर को उसके नेशनल ऑनर डे पर as a chief guest invite किया है। तो वहां पर हमारे प्राइम मिनिस्टर चीफ गेस्ट के रूप में जाएंगे। और इससे पहले साल 2009 में डॉक्टर मनमोहन सिंह जी फ्रांस के नेशनल ऑनर डे पर गए थे और उस समय हमारे इंडियन सोल्जर्स भी Bastille day parade में शामिल हुए थे। तो ये सब चीज़ें फिर से रिपीट होने जा रही हैं और हमारे प्राइम मिनिस्टर फ्रांस जाएंगे। और ये विजिट दोनों देशों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है, क्योंकि दोस्तों उम्मीद लगाई जा रही है कि इंडिया और भी ज़्यादा राफेल फाइटर जेट को परचेज कर सकता है या कोई और भी बड़ी मिलिट्री डील हो सकती है दोनों कंट्रीज़ के बीच में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इस विजिट की दोनों देशों के लिए इंपॉर्टेंस क्या है और साथ ही साथ फ्रांस के लिए जो बेस्टाइल डे की परेड है या बेस्टाइल डे है उसकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो देखिए दोस्तों, फ्रांस आज के समय में बहुत ही एम्बिशियस कंट्री है और वो चाहता है कि आने वाले कुछ सालों में वो इंडिया का नंबर दो का डिफेंस सप्लायर बन जाए। और फ्रांस का मानना है कि जो ट्रेजेक्ट्री चल रही है, रसिया पर इतने ज़्यादा सैंक्शन लगे हुए हैं, इंडिया आज के समय में रसिया से बहुत ही कम मिलिट्री इक्विपमेंट परचेज कर पा रहा है और इंडिया अपने ज़्यादातर मिलिट्री इक्विपमेंट आज के समय में अमेरिका से परचेज कर रहा है। तो यूएसए जल्द ही इंडिया को आर्म सप्लाई के मामले में नंबर वन कंट्री बनने वाला है। तो फ्रांस चाहता है कि क्यों ना हम भी इस चीज़ का फायदा उठाएं और इंडिया का सेकेंड लार्जेस्ट आर्म सप्लाई करने वाली कंट्री बन जाएं। और दोस्तों ये फ्रांस बिल्कुल कर भी सकता है, फ्रांस इंडिया का सेकेंड लार्जेस्ट आर्म सप्लायर बन सकता है, बट इसके लिए रसिया के ऊपर जितने सैंक्शन लगे हैं वो ना हटें। और इसके अलावा इंडिया और रसिया के व्यापार में रुपए रूबल का कोई समझौता ना हो। अगर इन दोनों में से कोई भी काम हो जाता है तो फ्रांस का सपना टूट जाएगा। लेकिन दोस्तों ये बात कंफर्म है कि फ्रांस आर्म सप्लाई के मामले में रसिया को पीछे छोड़ सकता है और इसके पीछे तीन मेन रीजन है। पहला, इंडियन आर्मी की रिक्वायरमेंट। देखिए, हमें न्यूक्लियर सबमरीन की सख्त आवश्यकता है और फ्रांस के पास न्यूक्लियर सबमरीन की बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है और पॉसिबिलिटी है कि प्रोजेक्ट 75 अल्फा के अंडर फ्यूचर में इंडिया और फ्रांस मिलकर न्यूक्लियर सबमरीन बनाएं। और ये इंडियन डिफेंस हिस्ट्री में मल्टी बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट होने वाला है। तो फ्रांस को इस बात की पूरी उम्मीद है कि ये प्रोजेक्ट उसी के हाथ में जाने वाला है। और इसके अलावा जो बाकी Rafale fighter jet India France से परचेज करने वाला था, उसकी पॉसिबिलिटी लगाई जा रही है कि इंडिया 36 या उससे ज़्यादा राफेल फाइटर जेट अपनी नेवी को मजबूत करने के लिए परचेज करेगा। और दोस्तों इसके अलावा तीसरा सबसे मेन कारण ये है कि साल 2023 में इंडिया और फ्रांस अपने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के 25वें साल को सेलिब्रेट कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो इंडिया और फ्रांस के रिलेशन बहुत ही पुराने हैं, भारत की आज़ादी से पहले ही इंडिया और फ्रांस के रिलेशन स्टेब्लिश हो गए थे, बट एक्चुअल में इंडिया और फ्रांस के स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप और रिलेशनशिप जो है वो नाइन्टीज़ में सामने आई थी और अब इसको 25 साल पूरे होने वाले हैं और इसीलिए ये काफ़ी खास मौका है, तभी वहां पर इंडियन प्राइम मिनिस्टर को बुलाया गया है। और दोस्तों खास बात यह है कि ये विजिट 14 जुलाई को होने वाली है और इसी दिन फ्रांस अपना बेस्टाइल डे सेलिब्रेट करता है। बेस्टाइल डे फ्रांस के लिए बहुत ही खास दिन है क्योंकि इसी दिन फ्रेंच रिवोल्यूशन की शुरुआत हुई थी। दोस्तों आपको बता दें कि आज के समय में फ्रांस जो एक मॉडर्न डे डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बना है उसके पीछे फ्रेंच रिवोल्यूशन की एक अहम भूमिका है और इसीलिए फ्रांस के लिए ये दिन काफ़ी खास होता है। और एक बात आप यहाँ पर और नोटिस कीजिएगा कि फ्रांस ऐसे स्पेशल ओकेशंस पर दुनिया के बहुत ही कम लीडर्स को बुलाता है। आज से कुछ साल पहले फ्रांस ने डोनाल्ड ट्रंप को बुलाया था जो उस समय के यूएसए के प्रेसिडेंट हुआ करते थे, और आप देख पाओगे कि फ्रांस में उनका किस प्रकार से स्वागत किया था। सेम इसी प्रकार की रिस्पेक्ट आने वाले दिनों में हमारे इंडियन प्राइम मिनिस्टर को भी मिलने वाली है। बट यहाँ पर यह भी पॉसिबिलिटी है कि भारत के सोल्जर्स और फ्रांस के सोल्जर्स एक साथ परेड करें और इससे इंडिया और फ्रांस के रिलेशन और ज़्यादा मजबूत ही होने वाले हैं। और इन सब बाकी चीज़ों के अलावा फ्रांस की गवर्नमेंट ने छः और पॉइंट मेंशन किए हैं और इनका मानना है कि ये छः पॉइंट इंडिया और फ्रांस के रिलेशन में मेन पॉइंट है। इसके पहले पॉइंट में इन्होंने मेंशन किया है डिफेंस को, क्योंकि इनके हिसाब से फ्रांस और इंडिया के बीच ज्वाइंट एक्सरसाइज लगातार बढ़ती जा रही है। और उसके बाद उन्होंने यहाँ पर इंडो पैसिफिक को मेंशन किया है और फ्रांस मानता है कि इंडो पैसिफिक में इसके इंटरेस्ट लगातार बढ़ते जा रहे हैं। पर दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं, फ्रांस ने यहाँ पर एक सबसे बड़ी गलती ये कर दी है कि उसने इंडो पैसिफिक में पाकिस्तान को भी शामिल कर दिया है, जबकि पूरी दुनिया को अगर आप देखेंगे तो इंडो पैसिफिक रीजन में सिर्फ वो इंडिया को मेंशन करते हैं, पाकिस्तान को कभी मेंशन नहीं करते हैं। इसके बाद फ्रांस ब्लू इकोनॉमी को मेंशन करता है और उसके अलावा सिविल न्यूक्लियर एनर्जी को भी मेंशन करता है। देखिए दोस्तों, फ्रांस जो है वो इंडिया में न्यूक्लियर रिएक्टर बनाना चाहता है और फ्यूचर में इंडिया भी न्यूक्लियर पावर को और ज़्यादा एक्सेप्टेंस देने वाला है। और इसके बाद फ्रांस मेंशन करता है काउंटर टेररिज्म को। और ये बात याद रखिएगा कि फ्रांस एकमात्र देश था जिसने पाकिस्तान से कहा था कि आपको इंडिया के अगेंस्ट टेरर पर कंट्रोल करना होगा। और फ्रांस ने यह भी कहा था कि जो कंट्री टेरर को प्रमोट करती है उसके खिलाफ सख्त से सख्त इंटरनेशनल सैंक्शन लगाए जाने चाहिए। फिर दोस्तों फ्रांस साइबर सिक्योरिटी की बात करता है जो कि किसी भी देश के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। फ्रांस और इंडिया साइबर सिक्योरिटी में एक साथ कोऑपरेट कर रहे हैं। और उसके बाद फ्रांस अपने लास्ट और सिक्स पॉइंट में स्पेस को मेंशन करता है। फ्रांस इस बात में बहुत ज़्यादा प्राइड लेता है कि इंडिया का जो 2027 तक का प्लान है कि वह एक इंडियन नेशनलिस्ट यानी एक मैन ह्यूमन बीइंग को स्पेस में पहुंचाने वाला है, उसमें फ्रांस इंडिया की हेल्प कर रहा है। तो दोस्तों फ्रांस के हिसाब से इंडिया इनका एक की पार्टनर है और दोनों देशों के रिलेशन आने वाले समय में और ज़्यादा ऊंचाइयों को छूने वाले हैं। दोस्तों I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।